Mumbai police और arnab goswami के बीच में 36 का आंकड़ा तो काफी समय से चल रहा था, लेकिन इस तरीके से Arnab के अरेस्ट के बाद काफी लोग बात कर रहे हैं ओपन विच हंट के बारे में। Arnab का यह भी कहना है कि Mumbai Police के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने उनको असॉल्ट भी किया। बहुत से लोगों का मानना है कि Arnab ने जब ये महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट पर बेबुनियाद एलिगेशंस लगाए तब से Mumbai Police उनके खिलाफ विच हंट कर रही है। अगर इस बात पर कोई शक था, कोई डिबेट था, तो वो Mumbai Police ने आज एकदम सेटल कर दिया, एकदम दूर कर दिया है। लेकिन इस सब में सबसे चौंका देने वाला एंगल था कि कैसे लोग freedom of speech, journalistic rights के प्रति जागरूक हो गए हैं। IndiaWithArnab के हैशटैग चल रहे हैं ट्विटर पर। एडिटर्स गिल्ड ने रिकॉर्ड टाइम में कॉन्डेमनेशन स्टेटमेंट भी इशू कर दिया। सरकार के सभी टॉप मंत्री ट्वीट करने पर लगे हुए हैं कि देखिए डेमोक्रेसी का कैसे गला घोटा जा रहा है, महाराष्ट्र सरकार से इमरजेंसी की बू आ रही है। अब बताइए, 70 सालों में पत्रकार, किसी भी पत्रकार को सेंट्रल गवर्नमेंट से इतनी सहानुभूति मिली थी क्या? हुँ? नेहरू की गलती। और भक्तगण आईटी सेल तो छोड़ो, वोक लिबरल्स भी अरे Arnab को बचाने में लगे हुए हैं। We hate his journalism, but this is too much. India Gate पे कैंडल शैंडल भी शायद Arnab के लिए दिख जाएंगे अब। तो जब देश को इतनी फिक्र हो रही है पत्रकारिता की, फ्रीडम ऑफ स्पीच की, तो Deshbhakt ने सोचा हम भी चांस पे डांस मार लेते हैं। उन बेचारे पत्रकारों के बारे में भी थोड़ा आउटरीच करवा देते हैं जो रोज पिस रहे हैं, या तो जेल में हैं, या जिन पर रेड हो रहा है, या जिन पर ओपन डे लाइट में गोलियां चल रही हैं। इतने आउटरीच के बीच में थोड़ा सा आउटरीच उन्हें भी मिल जाएगा तो सभी खुश रहेंगे ना।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
शुरू करने से पहले यह मैं बता दूं आपको कि टेक्निकली स्पीकिंग ये जो अरेस्ट है Arnab का, ये उनके पत्रकारिता के वजह से नहीं, उनकी कंजूसी के वजह से हुआ है। एलिगेशन ये है कि 2018 में Arnab और उनके कॉलीग्स ने anvay naik नामक एक आर्किटेक्ट को इंटीरियर वर्क के पैसे नहीं दिए। 5.5 करोड़ के आसपास का टोटल अमाउंट है, इसमें से 84 लाख Arnab को देने थे। Anvay के बिजनेस को जोर का झटका लगा और डिप्रेशन में आकर उन्होंने सुसाइड कर लिया। अपने सुसाइड नोट में उन्होंने arnab goswami का नाम भी लिख डाला। अब महाराष्ट्र सरकार ने यह अनसॉल्व्ड केस रीओपन कर दिया है। साथ ही साथ महाराष्ट्र सरकार Arnab को टीआरपी फ्रॉड के लिए भी इन्वेस्टिगेट कर रही है, जिसके बारे में हम आपको इस एपिसोड में ऑलरेडी बता चुके हैं, समझा चुके हैं। उसके ऊपर एलिगेशन है कि republic tv पर of rebellion against the Mumbai police. अब देखिए, विच हंट तो है, Arnab भक्त ये कह रहे हैं कि देखिए कल आज Arnab है, कल दूसरों पर भी हो सकता है।
लेकिन फैक्ट यह है कि दूसरों के साथ ये हो चुका है या हो रहा है, और सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, सारी सरकारें मिलकर प्रेस का भुरता बना रही हैं। आइए नजर डालते हैं, क्योंकि देखिए नजर बहुतों को आज आया है इस कांड के बाद, लेकिन एविडेंस बहुत सारा है। पॉइंट नंबर वन, मिलिए पवन कुमार जायसवाल से। इनकी गलती क्या थी? इनकी गलती बस इतनी थी कि उन्होंने मिड डे मील में होने वाली धांधली पर, हम्म, उसको अपने कैमरा में कैप्चर कर लिया। देश ने भी देखा कि हमारे टैक्स पेयर के पैसे से बच्चे नमक रोटी कैसे खा रहे हैं। आहा, कितना स्वाद है, कितना पौष्टिक भोजन है। इस बेहतरीन रिपोर्टिंग के लिए पवन को इनाम मिला एफआईआर स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। पॉइंट नंबर टू, हाथरस कांड के बाद जर्नलिस्ट सिद्दीकी कपलन लोकेशन पर जा रहे थे, लेकिन उनको वो हाथरस पहुंचने से पहले ही अरेस्ट कर लिया गया यूएपीए एंटी टेरर लॉ के तहत। सबूत क्या था, एविडेंस क्या था, आज तक हमें मालूम नहीं है, लेकिन हम हाथरस भूल चुके होंगे, लेकिन सिद्दीकी अभी भी, हम्म, जेल में ही है। पॉइंट नंबर थ्री, एंड्रयू सैम ने कोयम्बटूर में पीपीई शॉर्टेज के बारे में रिपोर्ट लिखी। अब ये तो एक फैक्ट है कि हमें मालूम था कि जब हमने कोरोना से अपनी लड़ाई शुरू की थी तो हमारे फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर्स के पास पीपीई किट्स नहीं थे, लेकिन सिस्टम अलर्ट नहीं हुई इस रिपोर्ट के बाद, उल्टा सिस्टम ने एंड्रयू को ही अरेस्ट कर लिया। पॉइंट नंबर फोर, अगर विच हंट की बात हो रही है तो भाई इसको आप क्या कहोगे? पचपन जर्नलिस्ट को या तो अरेस्ट किया गया, या तो थ्रेटन किया गया, या उन पर कार्रवाई और केस चलाया गया। क्यों? क्योंकि उन्होंने कोरोना पर रिपोर्ट किया था, गवर्नमेंट पर एडवर्स रिपोर्टिंग की थी। कोई बड़ा स्कैम नहीं, कोई सेक्स टेप कांड नहीं, कोई सत्ता पलटी खबर नहीं, सिर्फ कोरोना पर रिपोर्ट करने के लिए इतनी बड़ी सजा। पॉइंट नंबर फाइव, ये ट्रेंड आपको और भी दिखेगा, छोटी से छोटी गुस्ताखी के लिए बड़ी सी बड़ी सजा, जेल या एफआईआर। धवल पटेल पर लगा सेडिशन का चाटा जब उन्होंने यह स्पेकुलेट कर दिया कि गुजरात में विजय रूपानी की जगह चीफ मिनिस्टर की गद्दी पर मनसुख मांडविया आ सकते हैं, तब कोई आउटरेज नहीं और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन गया तेल लेने। पॉइंट नंबर सिक्स, पुलिस ने जम्मू एंड कश्मीर में फोटो जर्नलिस्ट मरसत जारा पर एंटी टेरर यूएपीए लगा दिया। नहीं, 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 उनके पास से एके फोर्टी सेवन राइफल नहीं निकला था, उनके anti national social media post के लिए। पुलिस का कहना था कि उनके पोस्ट से लॉ एंड ऑर्डर का, हम्म, खतरा है। अब देखिए, रात को नौ बजे चीख चीख कर जहर फैलाने से लॉ एंड ऑर्डर में मजबूत होता है, और सोशल मीडिया पर एक पत्रकार अगर एक पोस्ट डाल दे तो उससे दहशत फैल जाती है। पॉइंट नंबर सेवन, मणिपुर के जर्नलिस्ट किशोर चंद्रा पर NSA dreaded national security act लगा दिया गया। क्यों? नहीं, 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 वो कोई सेपरेटिज्म नहीं कर रहे थे, उन्होंने बीजेपी लेड मणिपुर और सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ वीडियो बना दिए थे। बारह महीने उनको जेल में रहना पड़ा।
और ऑफ कोर्स कहने की जरूरत नहीं है कि उसके बाद भी कोई सबूत कुछ नहीं मिला, मामला रफा दफा हो गया। पॉइंट नंबर एट, विनोद दुआ, जिनके मुंह से दो शब्द ऊंचे आवाज में नहीं निकलते हैं, जिन्होंने इंडिपेंडेंट पत्रकारिता करते करते अपनी जिंदगी निकाल दी, आज उन पर पुलिस इन्वेस्टिगेशन चल रहा है for alleged sedition, creating public nuisance और making statements that could lead to public mischief. H W news, जहां दुआ का शो आता है, उन पर इनकम टैक्स रेड पड़ा। पचास घंटे तक यह रेड चला, लेकिन तब उस समय बुद्धिजीवियों ने कहा सब चंगा सी। पॉइंट नंबर नाइन, बड़े-बड़े शहरों में, बड़े-बड़े स्टूडियोज में ज्यादातर पत्रकारों ने समझौता कर लिया है, वो चाटुकारिता पर उतर आए हैं। लेकिन छोटे-छोटे शहरों में ना अभी भी सत्य की लड़ाई जारी है, लेकिन उनको लिबरल्स का आउटरीच कहां मिलता है। जून के महीने में एक दर्जन पत्रकार उत्तर प्रदेश के फतेहपुर में गंगा मैया में कूद गए। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन उनकी रिपोर्टिंग से नाखुश थी, परेशान कर रही थी रिपोर्टर्स को, एफआईआर दर्ज कर रही थी रिपोर्टर्स के खिलाफ। तो रिपोर्टर्स ने मिलकर जल सत्याग्रह किया। पॉइंट नंबर टेन, जब सत्याग्रह की बात हो ही चुकी है तो राम राम सत्य की भी बात कर लेते हैं। india 180 देशों में 142nd पोजीशन पे आज है फ्रीडम ऑफ प्रेस इंडेक्स में, पाकिस्तान से सिर्फ तीन पॉइंट आगे, क्योंकि यहां भी जर्नलिस्टों की जान की कीमत होती है जीरो। रतन सिंह की बलिया डिस्ट्रिक्ट में गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। विक्रम पटेल की गाजियाबाद में अपने बच्चियों के सामने बीच रास्ते में हत्या कर दी जाती है। चंदन तिवारी को पीट पीट कर झारखंड के एक डिस्ट्रिक्ट में खत्म कर दिया जाता है। और गौरी लंकेश के बारे में मैं शायद आपको, मुझे शायद याद दिलाने की जरूरत ना पड़े। असॉल्ट्स ऑन जर्नलिस्ट पर हम तो एक पूरा अलग एपिसोड बना सकते हैं, और हमने तो इस बात पर नजर ही नहीं डाली कि कैसे आईटी, ईडी और अन्य डिपार्टमेंट से कैसे पत्रकारों और एडिटरों को खामोश किया जाता है। Arnab के साथ जो हो रहा है वो तो सही नहीं है, इस पे कोई डिबेट नहीं है, लेकिन आप जो ये अपना आउटरेज लेकर घूम रहे हो सोशल मीडिया पर, इसको थोड़ा संभाल के रखो ना। अरे बिग बॉस देखो, असली वाला हम्म, जो आता है, और आईपीएल भी अपने फिनाले की तरफ जा रहा है, उसको देखो। और अगर आउटरीच करना ही है ना, तो पत्रकारिता को इस देश में कैसे मार दिया गया, उसकी कैसे हत्या हुई है, उस पर आउटरीच कर लो। क्योंकि Arnab को भाई दो दिन में सुप्रीम कोर्ट से सुनवाई मिल जाएगी, लेकिन असली पत्रकार जो है ना, वो जो काम कर रहा है, वो जो पत्रकारिता कर रहा है, वो आपके अंधेपन का शिकार रह चुका है और रहेगा। एंडिंग करने से पहले नकुल मेहता और अजय सिंह की एक छोटी सी पेशकश, शायद वो तीस सेकंड में वो बोल पाए जो मैं दस मिनट पे ना बोल पाया, कि भैया ये तमाशा, ये सर्कस शुरू किसने किया?
कल तक जो तमाशाई थे आज खुद तमाशा हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि अब तुम्हारी तालियां बंद है। ये सर्कस तुम्ही ने फाना था, ये तंबू भी तुम्ही ने गाड़ा था। अब हमसे कहते हो तुम उखाड़ो। <laughs> शेरों रिंग मास्टरों का क्या, कल को फिर अलायंस हो जाएगा, गिद्ध और सांप दोनों एक हो जाएंगे, पिंजरों में बस रह जाएंगे मैं और तुम, एक दूसरे को कोसते। ये सर्कस शुरू किसने किया?
तो भैया अब तो Mumbai police versus Arnab Goswami open war हो चुका है, लेकिन ओपन वॉर journalism पे उससे पहले से चल रहा है और वो उससे ज्यादा बड़ा वॉर है। तो अगर फोकस करना है तो उस पर करो। हमने तो सिर्फ 10 पॉइंट दिए हैं, ऐसे कितने और केसेस आपको मिल जाएँगे। शायद ही ऐसा कोई जर्नलिस्टिक ऑर्गेनाइजेशन होगा, चाहे वो प्रिंट हो या डिजिटल हो या टेलीविजन हो, जिसने journalism करने की कोशिश की, पत्रकारिता करने की कोशिश की और उस पर हथौड़ा नहीं पड़ा। अगर outrage करना है तो उस पर करिए। और जहां तक बात है पढ़ने की और क्या है क्या नहीं पढ़ना चाहिए, तो है ना, हमने आपके लिए इंतजाम कर दिया है। जाइए the Deshbhakt dot in, हमने एक क्यूरेटेड सेक्शन बनाया है एसेंशियल रीड्स, उसको जाके पढ़िए। सारे बेस्ट आर्टिकल्स जो india में छप रहे हैं हमारे देश के बारे में, हमारे डेमोक्रेसी के बारे में, आपको एक जगह मिल जाएगा, वही पढ़ लीजिए। और हां, हमारी मुहिम अगर आपको अच्छी लगी तो जरूर ज्वाइन करिए हमारा जो ऑनलाइन मेंबरशिप, अ, फोरम है, जो डिस्कॉर्ड सर्वर है on Patreon dot com slash the Deshbhakt, और मेंबर बनिए या तो ज्वाइन बटन नीचे दबाइए। ये हैं हमारे अल्टीमेट Deshbhakt जिनकी वजह से हम आपके लिए ऐसे एपिसोड्स बनाते आए हैं, और भी बनाएँगे और भी रेगुलर बनाएँगे अगर आपका सपोर्ट, आपका साथ मिले। Thank you so much for watching and watch that outrage.